नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Aushadhi and health में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, दवाइयों संबंधी जानकारी पाने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पे आपको रोजाना दवा, घरेलू नुस्खे और हेल्थ टिप्स संबंधित जानकारियाँ मिलती रहेगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको पतंजलि यौवन चूर्ण के बारे में जानकारी दूंगा। यह जो चूर्ण है दोस्तों, शरीर की कमजोरी को दूर करता है, शीघ्र पतन, स्वप्न दोष जैसी समस्या को भी दूर करता है। दोस्तों, यह जो चूर्ण है आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से निर्मित दवा है, जो कि बहुत ही अच्छी दवा है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस चूर्ण के बारे में अच्छे से जानकारी दूंगा, इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है, इसका इस्तेमाल करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, यह किन-किन रोगों में लाभ पहुंचाता है, इसे कैसे इस्तेमाल करना है, इसके सेवन विधि और इसमें कौन-कौन सी जड़ी बूटियों को मिलाकर बनाया गया है, इसके बारे में मैं आपको सारी जानकारी दूंगा। आप जो है इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें, तभी आपको पतंजलि यौवन चूर्ण के बारे में अच्छे से जानकारी मिलेगी। दोस्तों, यह चूर्ण जो है एक डिब्बे में 100 ग्राम में आता है और यह जो है आपको 200 रुपये में मिल जाएगा। यह दवा आपको सभी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, बात कर लेते हैं यौवन चूर्ण में मिलाई गई जड़ी बूटियों के बारे में। इसमें कौन-कौन सी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को मिलाकर इस दवा को बनाया गया है। इसमें जो है सलाब मिश्री, ashwagandha, चीड़ा कोकली, नीलगिरी, ग्लूकोज, जहर मोहरा, भस्म, बहमन सफ़ेद, पलास, सालम पंजा, वांग, लोहबान, चीनी, बबूल का गोद, इन सब आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को मिलाकर इस दवा को जो है बनाया गया है। दोस्तों, इस दवा के फायदे के बारे में जान लेते हैं और इसका इस्तेमाल किन किन रोगों में किया जाता है और इसके सेवन करने से क्या-क्या लाभ होता है। यह जो है वजन बढ़ाने में फ़ायदेमंद होता है। पतंजलि यौवन चूर्ण यौवन चूर्ण हमारी नसों और मांसपेशियों को ताकत प्रदान करता है। यह शरीर को यौवन प्रदान करके लंबे समय तक जीवित रखता है। महिलाओं की प्रजनन क्षमता को बढ़ाने में मददगार होता है। पतंजलि यौवन चूर्ण हमारी काम इच्छा को भी बढ़ाता है, हमारे पाचन क्रिया को मजबूत बनाता है और पाचन क्रिया मजबूत होने की वजह से हमारा भोजन अच्छे से पचेगा, जिससे शरीर जो है स्वस्थ और ताकतवर बना रहेगा। यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और हमारे शरीर के रोगों से रक्षा करता है। यह नसों और मांसपेशियों को ताकत प्रदान करता है। दोस्तों, अब बात करते हैं यौवन चूर्ण के सेवन विधि और उसके मात्रा, इसे कितना लेना चाहिए और कब कब लेना चाहिए और किसके साथ लेना चाहिए। दोस्तों, यह जो है आधा से एक चम्मच दिन में दो बार सुबह और शाम को दूध या गुनगुने पानी के साथ ले, या फिर आप अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही इस दवा का सेवन करें।
दोस्तों, इस चूर्ण का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर आप इसे अधिक मात्रा में यूज करेंगे तो आपको यह नुकसान पहुंचा सकता है, आपको दस्त जैसी समस्या हो सकती है, पेट में गड़बड़ी हो सकती है। इसलिए दोस्तों आप इसे अधिक मात्रा में सेवन ना करें। आप इसे आधा चम्मच या एक चम्मच ही दिन में दो बार लें, गुनगुने पानी के साथ या दूध के साथ। दोस्तों यह बहुत ही अच्छा चूर्ण है। अगर आपको शरीर में कमजोरी हो रही हो, थकान महसूस हो रही हो या फिर आपको यौन शक्ति संबंधित कोई भी समस्या हो, आप अगर इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ही जल्द लाभ होगा। दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर कर दे, लाइक कर दे, कमेंट कर दे और बेल आइकन को ज़रूर दबा दे इसी तरह की वीडियो देखने के लिए।